हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rahul Sagar है और स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel study with Rahul Sagar में। देखिए, बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 को लेकर के एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर के आया हूँ, जिसे आ, जिसके बारे में हम बात करें उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो आने वाली ऑथेंटिक अपडेट्स हैं उनको आप आसानी से देख सकें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के अपने वीडियो को। देखिए, बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 परीक्षा से पहले हम बिहार शिक्षक भर्ती जो पहली परीक्षा हुई थी 1.0 की बात कर लेते हैं। देखिए, उसमें क्या हुआ था, एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर इसके लिए परीक्षा हुई थी। ठीक है, देखिए मैं ना आपको इस वीडियो के बारे में ये क्यों बता रहा हूँ, इसके पीछे भी एक आ, फैक्ट है उसके, इसीलिए हमें ना पहले शिक्षक भर्ती को जानना जरूरी है। देखिए, एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर ये, ये भर्ती हुई थी। ठीक है, और आप सभी को पता होगा कि एक लाख बीस हज़ार, एक लाख, एक लाख बीस हज़ार अप्रॉक्सीमेट बाईस हज़ार समथिंग है। ठीक है ना, तो इन बच्चों को सिलेक्शन प्रमाण पत्र दे दिया गया है। तो अब इन जो इन ये जो पद थे, इन पद में से भी कुल पचास हज़ार पद अभी भी रिक्त है। ठीक है, फिर उसके बाद हम बात करें बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 की, तो उसमें कुल सत्तर हज़ार पदों पर भर्ती प्रक्रिया लाने के लिए सरकार, जो बिहार सरकार थी वो चर्चा वो प्रक्रिया कर रही थी। ठीक है, लेकिन आप सभी को पता होगा कि एक बहुत बड़ी अपडेट निकल करके ये आ रही है कि जो शिक्षक बहाली है उसके लिए जल्द ही अधिसूचना जारी करेगी। कि उसमें क्या हुआ था, आ, उन्होंने पहले एक notification जारी किया था 2.0 शिक्षक बहाली को लेकर के कि पहले वो आ, तीन तारीख से, तीन नवंबर से उसके लिए फॉर्म फिलअप करना चालू हो जाएंगे और फिर उसके बाद I think दस तारीख तक वो जो फॉर्म है वो भरे जाएंगे। ठीक है, फिर वहीं पर बात करें सात दिसंबर को लेकर के, सात से दस दिसंबर के बीच में जो परीक्षा थी वो कंडक्ट हो जानी थी। ठीक है, लेकिन अब इसमें कुछ डिले देखने के लिए मिला है। वो डिले क्यों देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि आ, ये डिले इसलिए मिल रहा है, आप सभी को पता होगा जो पहले एक तो पचास हज़ार रिक्त पद हैं, ठीक है, जो पहले भर्ती प्रक्रिया हुई थी, अब इन पदों पर भी विचार किया जा रहा है ताकि इन जो आने वाले पद हैं सत्तर हज़ार पदों पर भर्ती प्रक्रिया न करके कुछ पदों को और बढ़ा दिया जाए। ठीक है, तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि जो बिहार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया 2.0 है उसमें ना कुछ पदों को लेकर के चर्चा की जा रही है कि तो ताकि उनको बढ़ाया जा सके। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। और वहीं पर बात करें तो अगले महीने की शुरुआत में ही हो सकती है परीक्षा, मतलब कि दिसंबर के समथिंग में जो आपकी परीक्षा है वो कंडक्ट हो जाएगी। ठीक है, और फिर वहीं पर बात करें एक चीज़, हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 को लेकर के, जो अब की बार शिक्षक बहाली का जो पैटर्न होगा, जो परीक्षा का पैटर्न होगा वो चेंज हो गया है और वो किस तरीके का पैटर्न रहने वाला है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, ठीक है। देखिए अब उसके बाद इस बार एक ही परीक्षा प्रश्न पत्र में डेढ़ सौ सवाल होंगे। देखिए पहले क्या पैटर्न होता था एग्जाम का और अब क्या पैटर्न होने वाले हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए पहले क्या होता था, दो पेपर होते थे, ठीक है। क्या है, दो पेपर होते थे, एक तो पेपर वन, ठीक है, जो क्या होता था लैंग्वेज से रिलेटेड, ठीक है ना, और जो पेपर सेकंड होता था उसमें केवल, हाँ, उसमें जो कुल होता था इसमें कुछ, सॉरी, हाँ, जीएस भी आ जाती थी, ठीक है, और फिर प्लस सब्जेक्ट कंसर्न, मतलब जो भी आपने सब्जेक्ट चुना है उससे रिलेटेड, ठीक है। जीएस की बात करें तो इसमें देखिए जनरल अवेयरनेस, करंट अफेयर्स और फिर प्लस मैथ्स, रीजनिंग, ईवीएस यहाँ से पूछा जा सकता था, ये जाता था मतलब चालीस नंबर से, ठीक है। फिर वहीं पर बात करें अस्सी नंबर का ये होता था सब्जेक्ट कंसर्न, ठीक है। पेपर फर्स्ट की बात करें तो इसमें लैंग्वेज होती थी हिंदी और इंग्लिश, ठीक है। इंग्लिश के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस और हिंदी के सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस, ये क्वालिफाइंग नेचर का हुआ करता था, मतलब इसको केवल पास ही करना पड़ता था, केवल इसमें तीस नंबर लाने आपको ज़रूरी है, ठीक है, ताकि ये आपका पेपर जो सेकंड है वो चेक हो सके, ठीक है ना। लेकिन मेरिट की बात करें तो मेरिट केवल पेपर टू के आधार पर ही बनती थी, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें अब जो अब परीक्षा का पैटर्न बदला है उसकी अगर हम बात करें तो इसमें जो बदलाव हुआ है वो क्या हुआ है, देखिए डेढ़ सौ नंबर का होगा जो अब जो पैटर्न होने वाला है वो कुल डेढ़ सौ नंबर का होगा, ठीक है। जिसमें से अगर हम बात करें तो लैंग्वेज क्या होगी, लैंग्वेज अब तीस नंबर की जुड़ गई है। जो सेकंड पेपर था वो केवल एक ही पेपर होगा, डेढ़ सौ नंबर का होगा, और इसमें जो है लैंग्वेज तीस नंबर की, अब इसके भी यहाँ जो नंबर है वो काउंट होंगे आपकी मेरिट लिस्ट में, ठीक है। लेकिन पहले क्या होता था, पहले इस लैंग्वेज का अलग से पेपर बनाया होता जिसका पेपर, जिसके जो नंबर थे वो काउंट नहीं होते थे मेरिट मेरिट लिस्ट में, वो कोली वो केवल क्वालिफाइंग नेचर का हुआ करता था, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें तो अब लैंग्वेज तीस नंबर की, फिर प्लस जीएस की बात करें जिसमें GS, current affair, maths, reasoning, EVS ये आती हैं, तो ये हो जाएगा चालीस नंबर का, तो कितना हो गया चालीस तीस सत्तर, और फिर प्लस बात करें वहीं पर अस्सी नंबर का हो जाएगा हमारा सब्जेक्ट कंसर्न, ठीक है ना। तो ये कुल डेढ़ सौ नंबर के पैटर्न पर विचार किया जा रहा है। ऐसा अभी ऑफिशियल notification की तरफ से तो नहीं कहा गया है, लेकिन ऐसी खबरें निकल करके आ रही हैं जो अब परीक्षा का जो पैटर्न है वो चेंज हो सकता है। देखिए आप सामने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये कोई आ, ये कोई फेम, ये आ, जी बिहार झारखंड इस नाम से आ, एक न्यूज़ चैनल है। हालांकि ये बहुत ही ऑफिशियल अपडेट लेकर के आते हैं, तो इसी चीज़ इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि जो परीक्षा का पैटर्न होने वाला है बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 को लेकर के, वो उसका पैटर्न भी चेंज होने वाला है, ठीक है। और वहीं पर बात करें भर्ती प्रक्रिया में कुछ जो पद हैं उनमें भी थोड़ा आ, थोड़ी जो मात्रा है वो बढ़ने वाली है, काफ़ी ज़्यादा पदों पर भर्ती प्रक्रिया होगी। आई थिंक एक लाख के समथिंग अप्रॉक्सीमेट हो सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है, थोड़ा कम भी हो सकता है। तो इस भर्ती प्रक्रिया में जो पद बढ़ने वाले हैं समथिंग एक लाख के होने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जिसको मैं आपको देना चाहता था। और वहीं पर बात करें हम आगे की प्रोसेस, अगर कोई भी अपडेट निकल करके आती है इस चीज़ से रिलेटेड, अगर जो भी ऑफिशियल notification आएगा तो, तो उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए यही थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो हमारी आने वाली ऑथेंटिक अपडेट्स हैं उनको आप आसानी से देख सकें। तो चलिए दोस्तों, thanks and thanks for watching.